क्या आपने भी सोचा था कि 2024 आपका year होगा, आप एक high income skill generate करोगे and अपने parents को या फिर अपने दोस्तों को अपने उपर proud feel करवाओगे देखो, 2024 एंड नोने में सिर्फ और सिर्फ 80 days बचे है and अगर आप ये video देख रहे होगे, तो 100% आपने बहुत महनत करी होगी एक high income generate करने पर जादा तर लोग unsuccessful होगे अब देखो, आप सब में मैं दो type के लोग की categories बनाता एक वो जो सोचते है कि यार इतने दिन तो waste होगे अब अगले साल कुछ नया बढ़िया करूँगा 2025 मेरा year होगा and 80 days ये waste जाने लोगे and second type के वो लोग जो सोचते होगे कि यार 80 days बचे है and इस साल के end होने से पहले मैं एक high income generate करना सीख जाओगा and इस साल को मैं बिल्कुल भी waste नहीं होना दूगा और जो last के 80 days बचे है उसके end होने से पहले मैं एक लाक रुपे तो कमा के ही मानुगा देखो अगर आप first category में हो तो शायद से आप हमेशा अपने आपको excuses देते रहोगे and कभी भी life में आगे नहीं बढ़ पाओगे आप अगले Monday का वेट करते रहोगे या अगले month का वेट करते रहोगे या अगले साल का वेट करते रहोगे and ऐसे करते करते आप time waste करते रहोगे but अगर आप second category में हो तो इस वीडियो को like कर लो and इस वीडियो को end तक देखना क्योंकि आज मैं make sure करूँगा ये 80 days में आप 1,00,00 रुपे या उससे ज्यादा कमा ही लो and इस वीडियो में अगर जो-जो मैं methods बटाओ उस पे आप follow कर लोगे तो शायद से आप 1,00,00 रुपे next 30 days में कमा लोगे तो आप मेंसे कई सारे लोग मेरे को नहीं जानते होगे तो मेरा नाम है जोयानन and मैं अपनी बहुत सारी marketing agencies run करता हूँ and मैं आप सब भाईयों को भी यही सिखाता हूँ कैसे आप भी इस digital era में बहुत सारे पैसे कमा सकते हो marketing से तो चलिए शुरू करते इस video को तो सबसे पहला method जिसके मैं बात करूँगा वो है copy-paste नहीं, दूसरे youtubers की तरह copy और paste करने पे पैसे earn करने की बात नहीं कर रहा मैं बात कर रहा हूँ replicable और actionable steps जो आज से ही copy-paste करके अगले 30 दिन में 1,00,000,000 रुपे easily कमा सकते हो चाहे आप अपनी SMMA start करो या video editing agency start करो in next 30 days you'll achieve your goal मुझे ये भी पता है कि अगर आपको video editing से 10,00,000 रुपे कमाने तो शायद वो इतना easy नहीं होगा क्योंकि उसमें आपको manpower भी जादा चाहिए and थोड़ा saturate भी हो गया है पर हमारा target है सिर्फ और सिर्फ एक लाग रुपे कमाना and वो आप video editing से इतनी तेजी से कमा लोगे जिसकी कोई limit नहीं अब copy-paste से मेरा ये मतलब है कि मैंने और मेरे partner ने अपनी video editing agency से 25,000 डॉलर से भी ज्यादा कमाया है per month and अगर आप हमको copy-paste करोगे and हमारे actionable steps पे action लोगे तो आप easily एक लाग रुपे अराम से कमा लोगे मैंने SMA में का पूरा Zero to Hero course free में इस channel पे upload किया हुआ है जिस पे मैंने cover की हुई ये चीजे जैसे offer creation, niche selection, lead sourcing, hold out reaching and sales A to Z सब cover कर रहा है आपको बस अभी इस channel को subscribe करना है और इसकी playlist में जाना है and वह आपको SMA का पूरा course free में मिल जाएगा सबसे पहले तो वो देखो और same यही video editing का course मेरे partner साहिल ने अपने channel पे upload कर रहा है तो अगर आप SMMA करना चाहते हो तो आप मेरा channel देख सकते हो and अगर आप अपनी video editing agency को grow करना चाहते हो या फिर खोलना चाहते हो तो आप साहिल के channel पे जाके देख सकते हो और हाँ subscribe करना मत भूलना क्योंकि ये values हम आप सब को free में देते हैं तो first method था SMMA and video editing agency जो की बहुत अच्छे से हमने cover की हुई है and आप अभी जाके वो देख सकते हो अब आजाते है second method में ये method बहुत famous हो रहा है and यही future है इस method का नाम है AI automation agency या देखो ये एक ऐसा model है जो सीखने में आपके 15-20 दिन तो जाएंगे पर सीखने के बाद आपका target एक लाग से एक करोड उपर पहुच जाएगा क्योंकि वहाँ तक भी जाना इस model से बहुत आसान है इस business model में एक तो saturation बहुत कम है and second जिस भी चीज के आगे AI लग जाता है उससे business owners आजकल बहुत ज्यादा attract हो रहे है जैसे for example मैंने कल एक case study देखी थी जहाँ पर जितने भी AI startups है उनकी total valuation तो 1 billion dollar से भी ज्यादा है पर जो उनने total revenue करा है वो 100 million dollar से भी कम है तब सोच लो AI की कितनी ज्यादा demand है and third ये एक बहुत high ticket product है तो अगर आपने ये achieve कर लिया तो शायद से अगले 5-10 साल आप बहुत असानी से बहुत पैसा कमा सकते हो मैं आपको थोड़ा idea देता हूँ AI automation agency के बारे में तो सबसे पहले हमारे दिमाग में ये question आएगा कि AI automation agency होती क्या है AI ने बहुत काम असान करती है चाहे आप chat GPT की बात करो या mid journey की बात करो and सबसे ज़्यादा काम जो इसने असान किया है वो है जितने भी repetitive tasks है उनको automate करना repetitive tasks को automate करने से दो फायदे होते हैं business owners के लिए सबसे पहला तो कि उनको manpower की कम जरुरत होती है and secondly manpower में भी बहुत सारे human errors हो सकते हैं वो सारे eliminate हो जाते है because AI सारा काम perfectly करता है तो हमें business owners को ढूणना है and उनको ऐसी services देनी है ताकि वो अपने business को और ज़्यादा automate कर पाए and वो ज़्यादा पैसे कमा पाए and जिसकी वज़े से वो हमें भी ज़्यादा पैसे दे पाए अब आप में से कई सारे लोग ये सोचोगी कि इसमें कितना investment लगेगा AI automation agency start करने में आपका लगेगा इतना investment 0 rupees क्योंकि ये एक skilled based business है and skilled based businesses में आपको ज़्यादा investment करने की ज़रूरत नहीं होती है बस आपका लगेगा time इस AI model को सीखने में and अपनी service delivery करने में clients को अब बहुत सारे लोग पूछेंगे कि ये सीखे कहां से देखो YouTube पे आपको हजारो videos मिल जाएगी and मैं भी ऐसी videos बहुत सारी लाता रहता हूँ तो अगर आपको मेरे channel पे AI automation के बारे में और ज़्यादा जानना है तो अभी के अभी नीचे comment करना please give me AI and मैं इसके उपर एक जल्दी से video बना हूँगा अब बात करते हैं इसको scale कैसे करना है तो देखो basics वही रहते हैं चाहे आप SMMA कर रहे हो, video hitting कर रहे हो या फिर अपनी AI automation agency क्यों ना चला रहे हो basics वही रहेंगे, हमें clients डूणने है and clients डूणना मैंने इस channel पर बहुत बार सिखाया आप मेरी previous videos पर जाके सीख सकते हो या जो SMMA का course है, उस पर जाके outreaching के बारे में सीख सकते हो and easily आपको बहुत सारे clients मिल जाएंगे पर outreaching करने से पहले ज़रूद यान रखना आप AI automation के बारे में सीख लो ताकि आप अपनी clients को अच्छी delivery दे पाओ अब आ जाते है third method पर इससे एक लाग रुपे कमाना बहुत आसान है पर इसमें आपको थोड़ी बहुत investment की ज़र्ग पड़ेगी इस method को कहते है drop shipping अब मान के चलो कि मेरे को यह light खरीदनी है तो मैं Google पर जाओंगा और सर्च करूँगा RGB light अब मेरे को बहुत सारे vendors दिखेंगे अब उन vendors में से मैं उसको select करूँगा जिसकी मेरे को website अच्छी लगेगी जिसकी reviews मेरे को दिखेंगे अच्छे है अब जिस पर मेरे को थोड़ा बहुत trust होगा अब जिस भी vendor से मैं खरीदूँगा जरूरी नहीं है कि उसके पास ये समान अपनी jam में हो या फिर उसके go down में भी हो ऐसा भी हो सकता है वो किसी third person से आउट्सोर्स करके वो समान मेरे को भीजेगा तो जो third person हुआ वो हुआ manufacturer जिसने मेरे को आउट्सोर्स करके समान दिया वो होगा dropshipper और मैं होगा end customer तो आपको बनना है dropshipper और आपको ना inventory की जरुवत है ना ही आपको किसी और चीज़ की जरुवत है आपको बनानी है एक अच्छी सी website अच्छे से उस पे ads चलाने है और बहुत trustworthy एक community बनानी है और आपका काम हो जाएगा अब इसमें आपकी बहुत investment लगेगी अपनी website बनाने में ads चलाने में products test करने में और बहुत सारी चीज़े और ये method में आपको तभी recommend करूँगा जब आपके पास पैसे को खर्च करने के लिए और आप नए business models test out करना चाते हो क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा competition है अब देखो एक चीज़ बताता हूँ इंडिया में रहते हैं 140 करोड़ लोग क्योंकि ये वो लोग है जो इन ideas पे execute करते हैं अब देखो ideas तो मैं पूरी रात बैट के आपको दे सकता हूँ पर execution आपका काम है अगर आपको 2024 खतम होने से पहले 1,00,000 रुपे कमाने है तो first two ideas में से कोई भी implement कर लेना आप easily कमा लोगे third idea तभी implement करना जब आपके आज पैसा है cash burn करने के लिए अब अगर आपको ये तीन methods पसंद निया है और आपको लग रहा है ये मेरे लिए नहीं है तो आप नीचे अभी जाके comment कर सकते online income और मैं साथ business ideas की list आपको और ज़्यादा भीज़ दूगा ये सिर्फ business ideas नहीं होगे proper framework होगा कि कैसे आप 2024 खतम होने से पहले एक लाक रुपे easily कमा सकते हो अब I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो का target है मेरा 1000 likes and 500 comments अगर ये target पूरा होगया तो मैं drop shipping पे भी पूरा framework बना के डालूगा Thank you so much guys and मैं मिलता हो आपसे अगली वीडियो में